नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। यूपीपीसीएस के द्वारा आपको अब रिसेंट में देखने को दो जॉब बहुत ही सचिवालय की महत्वपूर्ण मिलेंगी। एक तो आपका आर ओ आर ओ जिसका आप काफी समय से इंतजार कर रहे हैं, और एक तो कई वर्षों से इंतजार जिसका कर रहे हैं एपीएस का, अपर निजी सचिव का जो एक तरह से जॉब है, जो दो हज़ार तेरह में इसका नोटिफिकेशन निकाला गया था, लेकिन किसी कारणवश जो स्टेनो है उसमें कुछ दिक्कतें थी, केस हुआ और केस के बाद इसे रद्द कर दिया गया और उसकी भी अभी कंप्यूटर टेस्ट नहीं हुआ है। तो वो फिर से दो हज़ार इक्कीस में वो नोटिफिकेशन निकाला गया था और वही एक सौ छिहत्तर पोस्ट के लिए कुछ बच्चों ने फिर से, जो बच्चे उस समय अप्लाई किए थे वही बच्चों को एग्जाम देने के लिए मौका मिला था। अभी अंतिम परिणाम आना बाकी है। तो उसी एपीएस की डिमांड हो रही थी, तो वो एपीएस अब जल्द ही आपके सामने देखने को मिलेगा। वो मैं किस दावे के साथ बोल रहा हूं कि अभी मेरे पीछे आप देख रहे हो कि वेबसाइट ओपन है और यहां पे एक कॉर्नर है, आप जाओगे जब यहां पे एग्जामिनेशन पे, तो यहां लिखा है फोर्थकमिंग एग्जामिनेशन, ठीक है। तो यहां पर अपकमिंग एग्जामिनेशन वाले जो पार्ट में है फोर्थकमिंग एग्जामिनेशन में, तो एक नोटिस है आपका। चलिए अभी ये कुछ एरर आ रहा है, एक नोटिस आपको मैं यहां पर दिखाऊंगा। वह नोटिस आपकी टाइपिंग से रिलेटेड है। नोटिस आपको जो देखने को मिलेगा, हाँ, वो नोटिस आपको यहां पे मैं दिखा दे रहा हूं। वो नोटिस आपकी कौन सी है, वो नोटिस आपकी आई थी अभी रिसेंट में, ये आप देखिए, ये किसके लिए है, आपके वही अपर निजी सचिव के लिए जो सचिवालय में पोस्ट आने वाली है उसी के लिए है। दो मई दो हज़ार तेईस को ये नोटिस निकाली गई है। और यहाँ पे मैं ये इसलिए दिखा रहा हूं आपको कि यहाँ पे बोला गया है कि सूचित किया जाता कि आयोग द्वारा आगामी अपर निजी सचिव भर्ती परीक्षा, मतलब जो आने वाली है भर्ती परीक्षा, उसके लिए उसमें आशुलिपि कौशल एवं टंकण परीक्षा हेतु कृतिदेव जो आपका मांगा गया था फॉन्ट के साथ साथ मंगल फॉन्ट का भी विकल्प दिया जाएगा। तो वह बच्चे मंगल इंस्क्रिप्ट टाइपिंग सीखे हैं उन्हें भी, उनके लिए भी एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है। जो बच्चे स्टेनो और टाइपिंग वाले हैं तो उनके लिए एपीएस एक वरदान है, ये जानिए आप लोग। और बहुत ही जबरदस्त है, ये गेजेटेड ऑफिसर की पोस्ट हो गई है। पहले ये छियालीस सौ ग्रेड पे थी, अब ये अड़तालीस सौ ग्रेड पे की जॉब है। तो बहुत जबरदस्त जॉब है सचिवालय की। तो जो लोग इसके बारे में डिटेल चाहते थे, काफी बच्चे थे जो पूछ रहे थे सर कि क्या है ये एपीएस, किस कैसे बच्चे तैयारी कर सकते हैं, तो वो पूरा डिटेल, आपको एलिजिबिलिटी क्या है, आपका पे स्केल क्या है, आपकी सैलरी अप्रोक्स कितनी बनेगी, ये सब मैं डिटेल आपको करूंगा। सभी लोग जो बच्चे इस चैनल पर नए हैं, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए अपने दोस्तों को। और जो बच्चे यहां पर बेल आइकन नहीं प्रेस किए हैं वो बेल आइकन प्रेस कर लें, जो भी नोटिफिकेशन होगा आपको इस जॉब से रिलेटेड वो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो आगे हम बढ़ते हैं कि ये A P S additional private secretary U P secretariat मतलब सचिवालय में ये जॉब कितने पोस्ट के लिए आएगी। तो अभी देखा जाए तो रिसेंट में इस पर बात चल रही है कि आपका ओवरऑल ये मैंने बोला ना कि समूह ख के राजपत्रित अधिकारी हो गए हैं, अपर निजी सचिव के छह सौ बारह पदों के बढ़ाते हुए सात सौ तीस कर दिए गए हैं। ये ध्यान रखिए, पिछली बार जब दो हज़ार तेरह में नोटिफिकेशन निकाला गया था तो सिर्फ एक सौ छिहत्तर पोस्टों पे हुआ था, अभी टोटल सात सौ तीस पद इसके खाली है। तो जाहिर सी बात है ये तो सात सौ तीस पद पे आएगा या इससे कम आएगा, ठीक है। हो सकता है, मैं नहीं बोल रहा हूं कि सात सौ तीस के सात सौ तीस आ जाए, इतने खाली है तो हो सकता है कुछ कम आए, लेकिन बहुत भी कम होगा तो आपका पांच सौ प्लस ही रहेगा, चार सौ से पांच सौ के बीच में ही आपका रहेगा और काफी अच्छी पोस्ट है, ये मान के रखिए, ठीक। अब आगे हम बढ़ते हैं कि इसकी एलिजिबिलिटी क्या है, इसके ग्रेड पे है क्या है। तो देखो ये जब तेरह के बाद कैंसिल होके आया तो ये अड़तालीस सौ ग्रेड पे की जॉब है और इसका जो पे स्केल है वो तिरानवे सौ से लेकर चौंतीस हजार आठ सौ का है। तो ओवरऑल अगर मैं आपसे बात करूं तो इसकी साठ हजार के अप्रोक्स ऊपर ही सैलरी आपकी इन हैंड बनेगी, ये ध्यान रखिएगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो आर ओ की सैलरी बनती है ना सेम आपका बनेगा। अब एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है एपीएस के लिए वो आप ध्यान से देखो कि the candidate must pass bachelor degree आपके पास होना चाहिए, ये ध्यान रखिए। आप कोई भी ग्रेजुएट हो, परसेंटेज से कोई लेना देना नहीं है, बस आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए या ग्रेजुएशन के इक्विवेलेंट आप होना चाहिए। दूसरी बात, आपको क्या आना चाहिए, मिनिमम स्पीड ऑफ अस्सी वर्ड, अस्सी वर्ड की आपकी वर्ड का क्या होना चाहिए, अस्सी वर्ड पर मिनट, ठीक है, अस्सी वर्ड पर मिनट का आपको स्टेनो आना चाहिए, स्टेनो आपका आना चाहिए, ये ध्यान रखिएगा। बोला लिखा ना पच्चीस word per minute in Hindi shorthand and Hindi typewriting respectively, यही बोला है कि आपका अस्सी वर्ड पर मिनट का क्या होना चाहिए, स्टेनो होना चाहिए। और टाइपिंग आपकी कितनी होनी चाहिए हिंदी की, टाइपिंग की जो स्पीड बोला है वो पच्चीस वर्ड पर मिनट की बात किया गया है यहां पर, ठीक है। तो टाइपिंग आपकी पच्चीस वर्ड की होनी चाहिए और स्टेनो आपकी अस्सी वर्ड होना चाहिए। यहां पर इंग्लिश और हिंदी दोनों है, लेकिन इंग्लिश हिंदी कंपलसरी है और इंग्लिश आपका ऑप्शनल है, चाहे वो टाइपिंग हुआ चाहे आपका स्टेनो हुआ। अभी हम और डिटेल आपको बता दे रहे हैं। और क्या चाहिए आपको, स्टेनो आप मतलब सीखे हो, अगर जो बच्चा स्टेनो सीखा है और जो नहीं सीखे हो तो बहुत बड़ा टास्क नहीं होता है। अभी से भी सीखना स्टार्ट करोगे तो थोड़ा लंबा प्रोसेस है, मतलब वैकेंसी आने एग्जाम होने तक आपका, क्योंकि ये सेकेंड फेज में होगा। ये पूरा एग्जाम जो कंडक्ट कराया जाएगा प्री और मेंस के फॉर्म में आपका कंडक्ट कराया जाएगा। तो जाहिर सी बात है प्री मेंस होने में मेंस का ही पार्ट होगा जो आपका स्टेनो होगा, तो उसमें आपको अच्छा खासा मिल जाएगा, पांच से छह महीने का मौका आपको मिल जाएगा। तो यहां अगर हम बात करें कि तीसरी एलिजिबिलिटी आपसे क्या मांगी गई कि computer knowledge, knowledge of computer, मतलब एक तरह से बोला जाए क्या होना चाहिए, या तो आपके पास डोएक का ट्रिपल सी होना चाहिए और मैक्सिमम बच्चों के पास होता है डोएक का ट्रिपल सी, या अगर ये नहीं है, एक के बाद यहां पर बोला है तो कोई भी कोर्स जो आपका ट्रिपल सी के कंडक्ट हो, जिसको कंडक्ट कराया गया हो बोर्ड ऑफ हाई स्कूल या intermediate of education of Uttar Pradesh, Uttar Pradesh के द्वारा कोई भी इसके इक्विवेलेंट आपका कोर्स हो या किसी रिकॉग्नाइज्ड गवर्नमेंट के द्वारा इसके इक्विवेलेंट कोई कोर्स है तो वो मान्य होगा। एज लिमिट क्या है? अगर एज लिमिट की हम बात करें तो एज लिमिट देखो, एक तो सबसे बड़ी बात इतने इक्विवेलेंट निकाले गए थे वो सब आपके ट्रिपल सी के इक्विवेलेंट होंगे, जो इसके ऊपर होते हैं वो भी ट्रिपल सी के इक्विवेलेंट माने जाते हैं। बात करते हैं एज क्या है। एज आपकी इक्कीस से लेकर चालीस साल तक है। बाकी जो रिलैक्सेशन आप लोगों को रिजर्वेशन में मिलता है O B C, S C, S T और फिजिकल हैंडीकैप वालों को, वो आपको एज ए गवर्नमेंट रूल जैसे पी सी एस में होता है वैसे आपको मिलता रहेगा। यहां पे अगर हम बात करें कि Syllabus क्या है एग्जामिनेशन का, ठीक है, कैसे दो फॉर्म में आपका प्री और मेंस के फॉर्म में होता है, तो प्री में क्या पूछता है, प्री का बहुत ही डिफाइंड Syllabus है, ऐसा नहीं है कि जो यूपी पीसीएस की तरह बहुत लंबा है, क्या क्या पढ़ें क्या नहीं पढ़ें, उसमें तो कुछ डिफाइन होता नहीं है कि कितना आपको पढ़ना है, लेकिन यहां पे डिफाइन है कि आपको इतने नंबर का ये आएगा ये पढ़ना है, इतने नंबर का ये आएगा पढ़ना है, वो मैं आपको पूरा डिटेल कर रहा हूं। बोला गया है कि एपीएस के पोस्ट के लिए additional private secretary के लिए आपको अस्सी वर्ड पर मिनट की क्या चाहिए, हिंदी शॉर्ट हैंड आपको आना चाहिए और पच्चीस वर्ड पर मिनट हिंदी आपकी टाइपराइटिंग होनी चाहिए। उसके बाद से बोला है candidate expected to transcribe the dictated prose in five minute in the determined speed by the typewriter for which one hour time will given. अब यहां देखिए क्या है कि आपको जो ये अस्सी वर्ड पर मिनट लिखना है शॉर्ट हैंड, ठीक है, तो अस्सी वर्ड जो आपको शॉर्ट हैंड लिखना है इसके लिए आपको जो समय मिलेगा वो आपको पांच मिनट का समय मिलेगा। पांच मिनट में आपको बोला जाएगा, डिक्टेट किया जाएगा और आप अपना क्या लिखोगे, आप शॉर्ट हैंड में उसको लिख लेगे। उसके बाद से आपको क्या होगा कि पच्चीस वर्ड पर मिनट के हिसाब से आपको क्या करना है, एक घंटे का टाइम दिया जाएगा, वन आवर का टाइम दिया जाएगा। एक घंटे में आपको जो भी आप लिखे हो, ठीक है, स्टेनो में, उसको आप टाइप करोगे, उसको क्या करोगे, आप टाइप करोगे जो भी चीजें लिखे हो। The prose shall be selected in the view that not only to the test of speed of shorthand but to examine the knowledge of idiomatic language. आपका यह भी देखा जाता है कि आपको जो शॉर्ट हैंड की नॉलेज है कि नहीं, इसीलिए आपको शॉर्ट हैंड कराने के बाद उसकी टाइप, उसे टाइप भी कराया जाता है, यह ध्यान रखिएगा। अगला है आपका दूसरा बी पैरा, इसमें इसमें बोला है कि test will be conducted for English shorthand and जनरल इंग्लिश देखिए which is optional, एक इंग्लिश शॉर्ट हैंड है और जनरल इंग्लिश मतलब का पेपर होगा एक, जो आपका ऑप्शनल है। ये डिपेंड करता है आप देना चाहो तो दो, ना देना चाहो तो ना दो। जो बंदा देगा उसको क्या होगा कि जब आप सेलेक्ट हो जाओगे तो आपके गवर्नमेंट में जो है टाइम टाइम पर आपको अलाउंसेस में कहीं ना कहीं बढ़ोतरी करेगी। ये आपका बस फायदा है अगर आप इंग्लिश और हिंदी दोनों टाइपिंग अगर जानते हो, दोनों शॉर्ट हैंड भी जानते हो, तो आपके लिए एक बोला जाए कि जब आप सेलेक्ट हो जाओगे तो आपकी सैलरी में इंक्रीमेंट होगा टाइम पे टाइम पे, ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद तीसरा बोल रहा है फॉर the post, इस पोस्ट के लिए एक one paper of five minutes for Hindi typing compulsory है, ये ध्यान रखिएगा। हिंदी टाइपिंग अलग होगी, वो मैंने बताया कि जो शॉर्ट हैंड करोगे आप उसको टाइप करना है, एक घंटे का समय मिलेगा, ठीक है, एक घंटे का समय, वन आवर का समय मिलेगा आपको उसको ट्रांसलेट करने का, ट्रांसलेट करने का समय मिलेगा इस शॉर्ट हैंड को, शॉर्ट हैंड को ट्रांसलेट करने का एक घंटे का समय मिलेगा। और जो ये वाला बता रहा है ये पेपर आपका पांच मिनट की टाइपिंग होगी आपकी, ठीक है। हिंदी टाइपराइटिंग में कंपलसरी है, इंग्लिश टाइपराइटिंग जो है आपका ऑप्शनल है, ठीक है। इंग्लिश आप दे सकते हो और वो आपका डिपेंड करता है, चाहे दो चाहे मत दो, दोगे तो आपके लिए मैंने बता दिया कि वो बेनिफिशियल रहेगा जब आप सेलेक्टेड हो जाओगे सैलरी के लिए, ठीक है। तो ये तो कंपलसरी कि आपको टाइपिंग भी देना है और शॉर्ट हैंड देना है, और शॉर्ट हैंड के साथ तो वो ट्रांसलेट करने वाला वो टाइपिंग में नहीं जोड़ा जाता है, ये ध्यान रखिएगा। अब अगले हम आते हैं कि स्टेप आपका क्या होगा कि प्री एग्जाम, देखो दो फॉर्म में होगा। प्री एग्जाम में आपका पहला जो पेपर होगा वो दो घंटे का होता है, ठीक है, सौ मार्क्स का होगा ओवरऑल। अब इसमें जो क्वेश्चन होंगे वो किस बेस पर होंगे, एम सी क्यू बेस्ड होंगे, ठीक, एम सी क्यू बेस्ड होंगे। अब इसमें बोल दिया आपसे एब्रीविएशंस जो आएंगे, फुल फॉर्म आएंगे, इसमें कंप्यूटर के भी एब्रीविएशन होते हैं, ठीक है, तो वो टोटल दस नंबर आएगा, ये पहले से तय हो गया, तो कितना आसान बोल दिया कि एब्रीविएशन हमें पढ़ना है और दस नंबर तक आएगा। उसके बाद जितने फेमस बुक हैं और राइटर हैं वो पूरा का पूरा दस नंबर का आएगा, ये ध्यान रखिए। उसके बाद हिस्ट्री में आपका एंशिएंट, मेडिवल और मॉडर्न मिला के आपका सिर्फ दस नंबर आ रहा है, मतलब हिस्ट्री आपका इतना बड़ा जो है वो सिर्फ दस मार्क्स का आएगा। साइंस आपका एकदम आसान सा है तो ये दस मार्क्स। तो थोड़ा सा स्ट्रेटेजी की इसकी वीडियो आपको बताई जाएगी कि आपको कैसे तैयारी करना है, ठीक है। परीक्षा प्लस इसके लिए एक डेडिकेटेड बैच भी लेके आएगा। काफी बच्चे बोल रहे हैं सर एपीएस एपीएस, क्योंकि इसमें जो आपका कंप्यूटर है ना बहुत ही बेहतरीन पूछता है। मैं आपको दिखाऊंगा कि क्या क्या उसमें टॉपिक है। यहां पे पांच नंबर की अगर हम बात करें तो geography related to U P, U P के ज्योग्राफी से छह छह मार्क्स का क्वेश्चन आएगा और इंडिया के ज्योग्राफी से सिर्फ चार मार्क्स का आएगा, तो छह वाला पढ़ो बढ़िया है। इंडिया कॉन्स्टिट्यूशन से आपके दस नंबर आएंगे, स्पोर्ट खेल से आपके दस मार्क्स आएंगे, इंपॉर्टेंट सिटीज, मेमोरीज, बिल्डिंग्स, ठीक है, इन सब से आपके इंडिया के रेफरेंस में दस नंबर आएगा।
करंट अफेयर जो देखो इंपॉर्टेंट इवेंट नेशनल और इंटरनेशनल दस नंबर का आपका आएगा कि ज्यादा बच्चे करंट के लिए परेशान रहते हैं, तो उसमें देखो सब कुछ करंट ही है, क्योंकि अगर स्पोर्ट्स देखोगे तो इसमें कई चीजें आ जाएंगी, थोड़ी पुरानी भी रहेगी, स्टैटिक डेटा भी रहेगा और थोड़ा करंट भी रहेगा, तो चांसेस यही होते हैं कि आपको करंट से ही पूछता है। फिर आपका यहां पे अर्थमेटिक जो है दस मार्क्स का रहेगा और ये कक्षा आठ लेवल तक आपका अर्थमेटिक होगा, जनरल मैथ आपसे पूछा जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। तो ये पेपर आपके पहला हो गया। जो दूसरा पेपर होगा आपका प्री में ही, वो तीन घंटे का होता है और ये हिंदी का होता है, ये सब्जेक्टिव होगा, एक तरह से ये आपको लिखना होगा इस पर। जैसे इसमें क्या हो जाएगा, अपठित गद्यांश, ये आर ओ का जो होता है मेंस वाला, सेम आपको उसी तरह से गद्यांश, प्रश्न उत्तर तथा अपठित गद्यांश का शीर्षक, ये सब बीस अंक का होगा। संक्षेपण आपको लिखना होगा गद्यांश का, तो ये दस अंक का है। पत्र एवं कार्यालय विभिन्न पत्रों का आलेखन, ये भी दस नंबर है। मुहावरे लोकांतियां इनका प्रयोग करके, तो ये दस अंक ये भी है। विभिन्न शब्दों का एक शब्द आपका दस नंबर का है। वाक्यों का शुद्धिकरण दस अंक का है। पर्यायवाची और विलोम पांच नंबर है। हिंदी निबंध आपका क्या है इसमें पच्चीस अंक का है। तो ये आपका हिंदी वाला पेपर हो गया, ये जनरल हिंदी आता है। और जितने यूपी वो यूपी के बच्चे हैं हमारे हैं, इन सब के लिए आपको एकदम तैयार है कि ये आपको आराम से कर सकते हो, इसमें आपको बहुत ज्यादा टेंशन नहीं लेना है। और पेपर वन भी आपका बहुत ही आसान है, क्योंकि वहां पर टॉपिक पहले से डिसाइड कर दिया है कि हम इतिहास से दस ही नंबर पूछेंगे, ज्यादा नहीं पूछेंगे। पीसीएस की तरह नहीं कि बीस पच्चीस क्वेश्चन पूछ लिया जाए, चलो, और उसमें कुछ डिफाइन नहीं रहता है कि कितना पूछेगा। अब आप बात करते हैं, अब यहां से आपका कहीं ना कहीं मेंस स्टार्ट होता है पेपर थ्री से, ठीक है। अब हिंदी शॉर्ट हैंड आपका होगा, जब आप दोनों पेपर दे लोगे तो यहां से आपका शॉर्ट हैंड स्टार्ट होगा। मैक्सिमम देखिए अभी क्या है, ये जो मैं चीजें बता रहा हूं ये पुराने नियमावली के अकॉर्डिंग जो नोटिफिकेशन आया था दो हज़ार इक्कीस में उसी के अकॉर्डिंग बता रहा हूं। हो सकता है कि जब नया नोटिफिकेशन आपको देखने को मिले तो कुछ चेंजेस मिल सकता है, Syllabus आपका वही हो सकता है, आपका एक तरह से बोला जाए प्री मेंस में कुछ चेंजेस देखने को मिल सकता है, ये मैं बोल रहा हूं। लेकिन ये आप माइंड मेकअप जरूर रख लो कि आपसे ये चीजें पूछेगा, ये चीज तो रहेगी। हो सकता है कि आपका प्री में कुछ का हो सकता है एक ही पेपर ले या मेंस में आपका बाकी और पेपर ले, जैसे प्री में दो पेपर ले और मेंस में और बाकी ये, ये सब चीजें रहें जैसे होता आया है। तो कुछ चेंजेस हो सकता है कि करे आयोग, वो डिपेंड करता है आयोग पे, नई नियमावली के संशोधन के अकॉर्डिंग क्या वो चेंजेस करता है इसमें। चलिए अब बात करते हैं यहां पर, ये एक सौ पैंतीस मार्क का होगा। इसका डिटेल मैंने आपको बता दिया कि हिंदी शॉर्ट हैंड आपका होगा, अस्सी वर्ड आप लिखोगे, पांच मिनट का समय मिलेगा। पांच मिनट के समय के बाद जो चीज लिखे हो उसको आपको टाइप करना होगा, कितने, एक घंटे में, ठीक है, एक घंटे में आपको टाइप करना होगा। फिर हिंदी पेपर फोर जो होगा आपका वो हिंदी टाइपराइटिंग का होगा, जो कंपलसरी है एकदम, ये सब कंपलसरी वाले हैं, ये आपके पंद्रह मार्क्स का होगा। अब इसका देखो, इसका आपका पैराग्राफ सी में दे दिया है डिटेल, ठीक है, उसमें दे दिया था। उसके बाद बोला candidate will have obtain speed पच्चीस word per minute in Hindi type test, the candidate obtaining lesser speed shall not be treated as eligible. ठीक है, अगर किसी बंदे का पच्चीस वर्ड से भी कम आता है तो ऐसा मतलब नहीं है कि उसे एलिजिबल ट्रीट किया जाएगा, क्योंकि जहां candidate obtaining the speed पच्चीस word per minute shall be awarded ten marks and the candidate obtain more speed. अगर बंदा पच्चीस वर्ड पर मिनट से भी ज्यादा इस टाइपिंग में, खासकर किसकी बात किया जा रहा है, पेपर फोर की बात किया जा रहा है, अगर बंदे के अंदर स्पीड तेज है तो पच्चीस से ज्यादा स्पीड ला रहा है तो वहां पर क्या होगा, एक मार्क्स उसको मिलेगा पर पांच वर्ड पर मिनट के स्पीड अगर उसकी इंक्रीज होती है तो। जैसे यहां पर देखो दिया गया है, बोला गया है कि अगर आपकी स्पीड पंद्रह से उनतीस के बीच में है तो आपको दस मार्क्स दिया जाएगा, अगर तीस से चौंतीस के बीच में अप्लाई कर रहे हो तो एक ग्यारह मार्क्स हो जाएगा, क्योंकि एक मार्क्स आपका पांच वर्ड पर मिनट पर दिया जाएगा। ठीक है, और मैक्सिमम आपको पंद्रह मार्क्स दिया जा सकता है, इससे ज्यादा मार्क्स नहीं दिया जाएगा आपकी जो हिंदी टाइपिंग टेस्ट होगा, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, पैंतीस से उनतालीस के बीच में आपकी स्पीड गिरी तो आपको बारह मार्क्स, चालीस से चौवालीस के बीच में स्पीड गिरी तो तेरह मार्क्स, पैंतालीस से उनचास के बीच में आपकी स्पीड गिरी तो चौदह, और अगर आपको पचास की स्पीड गिर रही है उससे ज्यादा भी आप मार रहे हो तो अब मार्क्स नहीं, पंद्रह से ज्यादा नहीं मिलेगा, मैक्सिमम पंद्रह मार्क्स मिल सकता है। और आपका अगर पच्चीस यहां तक पच्चीस वर्ड पर मिनट आपको मिल, आपकी स्पीड आ रही है तो दस मार्क्स आपको मिलेगा। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो ये तो मार्क्स के बारे में हो गया टाइपिंग के। उसके बाद से यहां पे बोला गया है कि कैंडिडेट को जो भी पैराग्राफ होगा वो पांच मिनट का दिया जाएगा। टाइपिंग के लिए आपको पांच मिनट समय दिया जाएगा आपको वो टाइप करने के लिए कंप्यूटर पे, ये ध्यान है। इसी में इसी में इस बार क्या हुआ है, मंगल फॉन्ट भी हो गया है। ठीक है, कृतिदेव के साथ साथ आपका मंगल फॉन्ट भी दे दिया गया है आयोग के द्वारा। अब आता है ऑप्शनल पेपर। ऑप्शनल पेपर आपके वही जो अब अगर आप सेलेक्ट होने के बाद अलाउंसेस चाहते हो तो वो आपका इंग्लिश शॉर्ट हैंड हो जाएगा और इंग्लिश टाइपिंग हो जाएगी, और जनरल इंग्लिश, एक जनरल इंग्लिश का पेपर होगा जिसको पेपर पांच बोला गया है। ये ऑप्शनल है, ये चाहे आप दो चाहे मत दो। ठीक है, अगर आप देते हो तो वही बोला गया कि आप जब सेलेक्ट होगे तो उसके बिहाफ पर आपके सैलरी में कुछ अलाउंसेस बढ़ाए जाएंगे। तो यहां पर करेक्शन ऑफ सेंटेंस पांच आएगा, फिलर आपका आएगा, ट्रांसलेशन हिंदी से इंग्लिश दस और इंग्लिश से हिंदी से इंग्लिश दस आएगा और इंग्लिश टू हिंदी दस आएगा। इंग्लिश ऐसे आपका बीस नंबर का, ये ऑप्शनल है, ये टोटल पचास मार्क्स का होगा और एक घंटे का ये पेपर होगा, पांचवां पेपर। और छठवां जो पेपर होगा वो शॉर्ट हैंड का होगा, मैंने बता दिया, इसमें भी अस्सी वर्ड पर मिनट ही चाहिए आपका, ये भी एक सौ पैंतीस मार्क्स का है। सातवां पेपर होगा इंग्लिश टाइपिंग का, ये भी आपका ऑप्शनल ही है, पंद्रह मार्क्स का, ठीक है, इसके बारे में भी मैंने आपको जिक्र कर दिया है। उसके बाद से हम आते हैं, ये जो पेपर है ये कंपलसरी है। पेपर आठ जो है ये आप सभी को देना है, ये ऑप्शनल नहीं है। पेपर आठ जो है ये सभी को देना है। ये एक घंटा तीस मिनट का होगा, एक घंटा तीस मिनट का होगा, ये ध्यान रखिएगा। और साफ साफ यहां पर एक चीज शब्द लिखा गया है कि practical exam on computer terminal, ये किस पर होगा? Practical exam on computer terminal पे होगा। इससे पहले देखो जो अभी तेरह वाला नोटिफिकेशन उसका यही एग्जाम बाकी है, अभी यही नहीं हो पाया, इसलिए पेपर मैं नहीं बता पा रहा हूं कि किस हिसाब से आएगा। जैसे बोला कि ऑन कंप्यूटर टर्मिनल, तो ऑन अप्रोक्स, क्योंकि अभी अगर हम बात करें जैसे उत्तराखंड में भी एपीएस का एग्जाम होता है, उसमें क्या आपका एक पूरा पेपर आता है और उसमें लिखा रहता है कि अगर आपको टेबल बनाना है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में तो आप कैसे, किस स्टेप के अकॉर्डिंग आप क्रिएट करोगे, ठीक है। अब यहां पर बोला जब गया कि practical exam on computer terminal, मतलब आपको सिस्टम दिया जाएगा और सिस्टम पे आपको टास्क दिया जाएगा, एक पेपर पे आपको टास्क लिखा रहेगा कि ये ये चीजें करनी है, और वो टास्क आपका कुछ ऐसा होगा, इसी के बिहाफ पे होगा। जैसे basic knowledge of working on Windows and Linux operating system platform on desktop, laptop with peripheral like printer, microphone and speaker. मतलब इन सब के साथ आपको बेसिक नॉलेज होना चाहिए रन कराने का कंप्यूटर किस किस ऑपरेटिंग सिस्टम पर, विंडोज और लिनक्स, क्योंकि गवर्नमेंट के काम कुछ जगह पे आपके लिनक्स पे भी होता है, ठीक है, और विंडोज पे तो हमेशा यूज होता है। तो वही बेसिक यूज अगर आपसे हो सकता है कि कुछ इस पे प्रश्न बनाए कि आप ये एम एस वर्ड खोल के दिखाओ, चाहे आपको कोई कमांड प्रिंट करना हो, चाहे ऑपरेटिंग सिस्टम में किसी एप्लीकेशन को डिलीट करना हो, तो कहां से करोगे, कंट्रोल पैनल में। तो इन सब के स्टेप करके आपको आपको परफॉर्म करना हो और आपका ये क्वेश्चन पेपर में लिख के आएगा कि आपको ये टास्क करना है, तो वो बीस मार्क्स का यहां से पूछेगा आपको बेसिक नॉलेज से, जो खासकर ऑपरेटिंग सिस्टम, इसको हम बोल सकते हैं। अगर आपको ऑपरेटिंग सिस्टम का अच्छा नॉलेज है, आपसे पूछ दिया कर्नल कहां है, आपसे पूछ दिया प्रोग्राम छियासी फाइल के अंतर्गत क्या क्या चीजें होती हैं, तो वो सब चीजें आपको अगर पढ़े रहोगे थ्योरेटिकली तभी आप प्रैक्टिकल कुछ वहां पर बता पाओगे, ठीक है। Working knowledge of word processing package, अब यहां पर देखो, और इसके लिए मैं बेहतरीन आप लोगों को पढ़ाऊंगा, मैं ही आपको कंप्यूटर पढ़ाऊंगा और उसमें आपको एकदम पूरा प्रैक्टिकल, मतलब इस भी बोर्ड पे आपको सिस्टम कनेक्ट करके एक एक स्टेप कि कैसे आपको करना है। अगर टर्मिनल पे आपका पेपर हो रहा है तो आपको मैं खुद यहां पर प्रैक्टिकली अप्रोच पर बताऊंगा कि आपसे ये प्रश्न पूछ सकता है। और जितने भी आपके डिफरेंट स्टेट में ये एपीएस के एग्जाम हुए ना, उनका पेपर मैंने देखा है, उसमें कुछ ऐसे ही है, इस बोल देता है कि राइट स्टेप ठीक है, या आप ये वर्क इस इस तरह से ये काम करके दिखाइए, टेबल क्रिएट के दिखाइए और इसमें ये डेटा इंटर करके दिखाइए। साफ साफ एक टेबल डेटा दिया रहेगा, इंप्लॉय रहेंगे, उसके सैलरी रहेगा, उसके वर्किंग डेज रहेगा, प्रेजेंट डे रहेगा, तो वो चीजें फिल करके एक्सेल में खासकर कहता है कि ये डेटा आप क्रिएट करके उसमें दिखाइए, तो यहां पर वो नॉलेज आपकी चेक की जाएगी। वो मैं पूरा विधिवत यहां पर एक्सेल सीट लगा के आपको पढ़ाऊंगा। तो यहां पे बोला है working knowledge of word processing, मतलब एम एस वर्ड का जो आप उसमें क्या क्या कर सकते हो, वर्ड डॉक्यूमेंट कैसे बना सकते हो, उसमें फ्रंट पेज कैसे क्रिएट कर सकते हो, उसमें चार्ट है, आप ग्राफ कैसे क्रिएट बना सकते हो, ये सब चीजें जो है आपका है पढ़ना होगा। तो इसमें Microsoft Word, Open Office etcetera है, मतलब आपको जो ओपन ऑफिस आपका एक होता है उससे रिलेटेड, तो ये आपको डॉस से रिलेटेड, तो वो पढ़ना है। ये पच्चीस मार्क्स का है। वर्किंग नॉलेज ऑफ स्प्रेडशीट, अब स्प्रेडशीट बोल दिया तो इसलिए बोला जाता है कि कई जगह पे, जैसे मान लो विंडोज का एक्सेल होता है ना, ऐसे अलग अलग चीजों का होता है, लोटस होता है, लिनक्स का, डॉस का, तो यहां पर हमें बीस मार्क्स ही इससे आएगा जो एक्सेल से कह सकते हो, पूछेगा आपसे एक्सेल ही। फिर आपका यहां पे आ जाओ, थोड़ा सा आपका क्या use of world wide web, मतलब डब्ल्यू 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 का इंटरनेट का यूज एक तरह से, और वो भी क्या बोला है कि फॉर रेलवे और एयर रिजर्वेशन से रिलेटेड आपसे प्रश्न रहेगा, बोल देगा कि ये करके दिखाइए कैसे रिजर्वेशन किया जाता है। सर्च इंजन आपसे पूछ लेगा कि इनमें से कौन सा सर्च इंजन है, ऐसे कुछ चीजें पूछ सकता है, जैसे लाइक गूगल हो गया, information of website like Wikipedia, ये पूछ सकता है कि जैसे विकिपीडिया है तो विकिपीडिया में डेटा आप कैसे इंटर करोगे, चाहे विकिपीडिया के फाउंडर कौन है, चाहे गूगल के फाउंडर कौन है, इस प्रकार के भी प्रश्न आपको वहां पे पूछा जा सकता है। एम सी क्यू बेस्ड नहीं होगा, लेकिन वहां से आपको पूछ, ये इसी रिलेटेड पूछ सकता है, ठीक है। गूगल आप ओपन करके दिखाओ, गूगल गूगल का जो है फ्रंट जो आपका आता है, जो उस पर देखोगे इमेज बन के आता है, उसको क्या कहते हैं, ठीक है। तो ये सब चीजें आपसे जनरली कुछ प्रैक्टिकल व्यू में आपसे वहां पे करा सकता है। तो ये पांच मार्क्स का है। Working knowledge of email, email की वर्किंग नॉलेज आपको सेंड करने आता है कि नहीं आता है, सी सी और बी सी सी का यूज करा के आपसे कोई मेल और भेजवाए, तो ये सब चीजें sending, sending with the attachment, कोई फाइल अटैचमेंट करके आपसे कहे मेल भेजने के लिए, सेव करने के लिए, प्रिंट करने के लिए, ये सब चीजें आपको पंद्रह मार्क्स का आएगा। फिर working knowledge of preparation of presentation, मतलब एम एस वर्ड और पावर पॉइंट और एक्सेल, ये सब तो आना ही आना है। और ये कितने का आएगा कि पावर पॉइंट बनाओ, उसको पी डी एफ में कन्वर्ट करो, ठीक है, उसमें साउंड लगाओ, उसमें एक तरह से बोला है वीडियो लगाओ, पावर पॉइंट का वीडियो बनाओ, ये सब चीजें आपसे कराएगा। तो ये कुल मिला के पंद्रह मार्क्स का यहां पर है, ये ध्यान रखिएगा। तो ओवरऑल आपने देख लिया। तो अगर कंप्यूटर में आपको पढ़ना है तो बेसिक पढ़ना है कंप्यूटर में आपको वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट पढ़ना है और इंटरनेट पढ़ना है। ओवरऑल दिखा जाए तो इंटरनेट में ये ईमेल उमेल सब मैं बता देता हूं, ठीक है। इसी में थोड़ा कंप्यूटर नेटवर्क, लेकिन यहां पर जिक्र नहीं किया है नेटवर्किंग का, तो वो नहीं पढ़ना। तो इसके लिए निश्चिंत रहिए, क्योंकि ये सबसे बड़ा मार्क्स है, सौ नंबर का ये पेपर है बच्चों, और ये आपको कहीं ना कहीं सिलेक्शन में बहुत ही अहम रोल प्ले करेगा। तो जिनके लिए भी अगर थोड़ा सा भी कंप्यूटर आप नहीं जानते हो, नहीं आपका स्ट्रांग है, तो आप जो परीक्षा प्लस टीम के द्वारा आपका एक बैच निकाला जाएगा जिसमें आपको पूर्णतः शुरू से लेकर पूरे जितने पेपर हैं सभी पेपर की तैयारी कराई जाएगी। जो शॉर्ट हैंड हो गया, टाइपिंग हो गया, इसके बारे में भी हम समय समय पर आपको जो जो भी गाइड होगा वो हम करते रहेंगे। जो भी जो भी आपके लिए सुटेबिलिटी होगी वो सब हम बताते रहेंगे। और कंप्यूटर के लिए तो आप निश्चिंत हो जाइए कि पूरा जैसे इन्होंने बोला कि टर्मिनल पे होगा तो मैं इसी टर्मिनल पे आपको पढ़ाऊंगा, ये ध्यान रखिएगा। तो एपीएस से रिलेटेड आपको और भी कोई जानकारी अगर मुझे प्राप्त होती है तो मैं जरूर बताऊंगा। अगर इनमें कुछ चेंजेस होते हैं, ये आपको जो मैंने बताया, ये जो दो हज़ार तेरह का नोटिफिकेशन था, इसको जब रिवाइज करके दो हज़ार इक्कीस में निकाला गया उसके भी यहां पर बताया गया। अगर इसके नियमावली में कोई संशोधन किया जाता है, ठीक है, तो इसमें जाहिर सी बात है कि आपके पेपर हो सकता है कि कम ज्यादा हो, लेकिन जो सिलेबस है आपका ऑलमोस्ट वो यही रहेगा। प्री मेंस का फॉर्मेट कुछ चेंज हो ये मैं कह सकता हूं, लेकिन आपके जो सिलेबस में मैंने कंटेंट बताया कि ये पूछेगा, ठीक है, जैसे पेपर वन में मैंने बता दिया कि हिस्ट्री दस ही नंबर पूछेगा, तो वो दस ही नंबर पूछेगा, उसमें चेंजेस नहीं रहेंगे, ठीक है। प्री मेंस में अब यह है कि आपका किसके बिहाफ पे आपका सिलेक्शन होगा, ये आने वाला नियमावली जब आपका नोटिफिकेशन होगा वो डिपेंड करेगा कि सभी पेपर, आठों पेपर का मार्क्स लिया जाएगा या आपका प्री वाला जो होगा वो सिर्फ स्क्रीनिंग होगा। इसके बारे में डिटेल जब नोटिफिकेशन आएगा तो मैं खुद आपको लोगों के सामने आऊंगा और बताऊंगा कि क्या क्या चेंजेस हुए हैं पिछले वाले नियमावली के अपेक्षा। लेकिन जिन्हें भी तैयारी करना है आज से ही जुट जाइए, क्योंकि ओवरऑल आपके सामने ये बहुत ही अच्छी वैकेंसी है और दस वर्ष बाद कम से कहीं ना कहीं आ रही है। तो जिन्हें तैयारी करना है वो बच्चे इस परीक्षा प्लस इस वीडियो पे जाइए और टेलीग्राम लिंक दी हो गई इसके डिस्क्रिप्शन में, वहां जुड़ जाइए, वहां आपको सब कुछ इंफॉर्मेशन जो भी आपको चाहिए वहां पर मिल जाएगा। इससे रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन हमें प्राप्त होगी हम जरूर आपके सामने आएंगे। अगर इस इस जॉब से रिलेटेड जो भी क्वेरी है कि इसकी जॉब प्रोफाइल क्या है, वो मैं खुद आप लोगों को बताऊंगा कि जॉब प्रोफाइल क्या है, करना क्या रहेगा सचिवालय में जाके आपको, तो उसके बारे में तो मैं डिटेल बताऊंगा। इससे रिलेटेड और भी कोई क्वेरी अगर आपके दिमाग में चल रही है तो आप इस वीडियो के कमेंट में जरूर बताइएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी समस्याओं का समाधान हो। इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।